Pakistan Bridge Tournament खेलने गए भारतीय खिलाड़ी अब वापस आ रहे हैं। ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, जहां भारतीय खिलाड़ियों को तुरंत पाकिस्तान छोड़ने के निर्देश दिए गए हैं और इस्लामाबाद में भारतीय उच्चायोग ने वापस भारत जाने को कहा है। ब्रिज टूर्नामेंट में भाग लेने के लिए आपको बता दें बत्तीस खिलाड़ी गए हुए थे और वहां के हालात को देखते हुए इस वक्त एक बड़ा फैसला लिया गया है, क्योंकि ये जो ब्रिज टूर्नामेंट चल रहा है तेरह मई को खत्म होने वाला था। ये वही तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। टूर्नामेंट में टूर्नामेंट के लिए वहां पहुंचे पूरा भारतीय डेलीगेशन कह लीजिए, जहां बत्तीस खिलाड़ी इसमें शामिल थे जो तेरह मई को ये टूर्नामेंट खत्म होना था। लेकिन इस बीच भारतीय खिलाड़ियों की भारत वापसी, वतन वापसी को लेकर यह बड़ी खबर है, जब भारतीय उच्चायोग ने यह निर्देश उन्हें दिए हैं। कमर आगा साहब, ये जरूरी भी है, हालात को देखते हुए सही फैसला लिया जा रहा है कि खिलाड़ियों को जल्द वापस आने की बात कही जा रही है।
मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल सही फैसला है। दूसरी बात ये भी है कि जितने भी भारतीय मूल के लोग हैं वहाँ पे इस वक्त मौजूद हैं या गए हुए भी हैं, उनको बेहतर ये होगा कि वो वापस आ जाएं। जिस तरह के हालात हैं मुझे नहीं लगता कि वो सुधर आने वाले समय में सुधर पाएंगे। और ये जो है हालात और बिगड़ते हुए नजर आते हैं। और दूसरी बात ये है कि सेना और जनता के बीच में आर पार की जैसे लड़ाई हो रही हो इस वक्त। जनता को सेना बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है, प्राइम मिनिस्टर मुल्क के अंदर नहीं है, वो इंग्लैंड में बैठे में हैं। डिफेंस, फिर उसके अलावा आर्मी चीफ भी शायद बाहर गया हुआ है, डिफेंस मिनिस्टर भी का भी कुछ पता नहीं है, और वहीं से ये लोग इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं। चारों तरफ आग लगी हुई, इस माहौल में वहां रहना ठीक नहीं है, इसलिए कि कौन सिक्योरिटी उनको प्रदान करेगा, कैसे मिलेगा। फिर हमने ये भी देखा है कि जब इस तरह के हालात होते हैं तो असामाजिक तत्व इसका फायदा उठाने की कोशिश करते हैं, रहज़नी, आग लगाना और इस तरह की चीजें करने लगते हैं, खासतौर से प्राइवेट प्रॉपर्टीज के ऊपर भी। तो अब ये देखना है कि इसमें वहां पर रहने से बेहतर ये होगा कि वो भारत वापस आए तुरंत। मेरा ख्याल है भारत सरकार जरूर जल्दी ही एडवाइजरी भी इशू कर देगी।
जी
उसके अलावा ये भी है कि जो ये जंग शुरू हुई है जनता और सेना के बीच में, इसका अंत नहीं दिख रहा है।
जी
ठीक है, इतना गुस्सा है जनता के बीच में कि वो मानने पे तैयार नहीं है कुछ, और वो चाहती है कि कि नवा इनको फौरन छोड़ा जाए इमरान खान को, बल्कि इलेक्शन बुलाए जाए, इलेक्शन हो।
हम्म
इस।
सब बड़ी बात आपने कही है, इसका अंत होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, लेकिन प्रदर्शनकारियों की रडार पर सेना के रहने की वजह से भारत पूरी तरीके से अलर्ट है।